हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक ही होंगे। फ्रेंड्स, आज हम यहाँ पर बात करेंगे कितना स्क्वायर फीट में कितना wire लगता है। तो यहाँ पर हम जो wire मंगाए हैं ये है स्टैंडर्ड का, स्टैंडर्ड wire आप देख सकते हैं, Havells standard, जो कि काफ़ी बेस्ट wire है और बढ़िया है, अच्छा चलता है ये, और इसका गेज वेज सब बढ़िया मस्त है। तो यहाँ पर जो हम wire लगा रहे हैं ये Havells standard का, और ये जो घर है ये है 1200 sq feet. 1200 sq feet में कितना तार लगता है वो मैं आज यहाँ पर क्लियर करने वाला हूँ। तो वीडियो में आप बने रहें, वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए, तो यहाँ पर देखिए ये जो वन एम एम का है, वन एम एम का हम लाए हैं यहाँ पर तीन रोल, क्योंकि 1200 sq feet में तीन रोल काफ़ी है वन एम एम का, ईजी लग जाएगा, बिल्कुल ईजी। अगर आपका थोड़ा सा ज़्यादा पॉइंट है, तीन रूम इसमें है, एक हॉल है और एक लेटरिन बाथरूम किचन है, इतना में इजी हो जाएगा तीन रोल वन एम एम में, बिल्कुल इजी। और बहुत ज़्यादा पॉइंट है तो थोड़ा सा बढ़ेगा, यानी कि बीस तीस चालीस पचास मीटर तक बढ़ सकता है, उससे ज़्यादा बढ़ेगा ही नहीं। डेढ़ वन एम एम का आपका तीन से साढ़े तीन रोल में ईजी हो जाएगा। उसके बाद बारह सौ sq feet है तो, और डेढ़ एम एम का आप तीन में वो भी, उसमें भी इजी हो जाएगा, डेढ़ एम एम में भी एक फेज़ न्यूट्रल और एक इन्वर्टर, इन्वर्टर वाला तार बच जाएगा आपका, और मेन न्यूट्रल में आपका हो जाएगा लगभग। उसके बाद से थोड़ा सा इन्वर्टर वाला बचेगा, उसमें आप मेन न्यूट्रल बना करके आप वायरिंग कर सकते हो। उसके बाद आते हैं ढाई एम एम। ढाई एम एम का हम यहाँ पर लाए हैं वे है एक, देखिए ये यही ब्लू कलर का आया हुआ है एक, क्योंकि हम जानते थे कि एक रोल में होगा नहीं और दो रोल लगेगा नहीं, इसके लिए हम बोले मकान मालिक को भाई आप एक लाइए, जब आप मेरा घट जाएगा तब आप आपको बोलेंगे आप ला दीजिएगा। तो यहाँ पर हम ढाई एम एम वाला डबल किए, यहाँ पर डबल करने के बाद हम जब पूरा घर में लगाएं, डबल करके फेज न्यूट्रल इसमें मार्किंग करके हम किए हैं काम, तो मार्किंग करने के बाद हम जब काम किए तो मेरा चालीस चालीस से पैंतालीस मीटर घट गया था। तो फिर मैंने उनको भेजा मार्केट, मार्केट से फिर वो पैंतालीस मीटर लेके आए, तो मेरा काम हो गया। तो यहाँ पर बारह सौ sq feet में हम आ, तीन रोल लगा है वन एम एम का, तीन रोल डेढ़ एम एम का, और डेढ़ कॉइल लगा मेरा ढाई एम एम का। और अर्थिंग wire नहीं लगाया है, बोला कि अर्थिंग wire मेरा हम यहाँ नहीं लगाएंगे क्योंकि ये देहात है, तो नहीं लगाया वो डेढ़ वो जीरो पॉइंट सेवन फाइव का नहीं लगाया। तो यहाँ पर क्लियर हो गया है कि डेढ़ से दो कॉइल रहेगा आपका ढाई एम एम का, अगर आपका पावर ज़्यादा है तो ठीक है। और डेढ़ एम एम का ईजी हो जाएगा, बारह सौ स्क्वायर फीट है तो ईजी हो जाएगा आपका तीन रोल में। अगर आपका पॉइंट ज़्यादा है तो आपका पचास मीटर तक बढ़ सकता है और एक दो पॉइंट ज़्यादा है, क्योंकि एक रूम में यहाँ पर एक स्विच बोर्ड और एक पावर बोर्ड है ही, सबका मैंने अलग अलग वायर खींचा है। तो ओके, thank you. Video अच्छी लगी तो लाइक करें।